Welcome friends, I am Pawar sir and you are watching English with Pawar sir. ये अपना यूट्यूब चैनल है। अगर आप पहली बार देख रहे हैं मेरा वीडियो तो कृपया सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। आज जो है हम अपने फोर्थ सेक्शन का फर्स्ट वाला चैप्टर जो स्क्रीन पर आपको दिख रहा है, हिस्ट्री ऑफ English novel, ये पढ़ेंगे। अब जब हम हिस्ट्री ऑफ English novel पढ़ रहे हैं तो एक बात हमने ध्यान में रखनी चाहिए कि English novel की हिस्ट्री जो है ये कम से कम आठ दस किताबें इसको लगती है, तब जाके उसकी पूरी हिस्ट्री लिखी जाएगी। लेकिन यहाँ पर हमको तीन चार पेजेस में उसकी पूरी हिस्ट्री दी गई है, तो उसको कितना कंडेंस किया गया है, कितना उसको शॉर्ट किया गया है, ये समझ सकते हैं। इसलिए इसको समझने में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ सकता है, लेकिन इसके बावजूद भी फोर्थ सेक्शन के सभी चैप्टर्स हमने बहुत अच्छी तरह से पढ़ना बहुत ज़रूरी है। उसकी वजह यह है कि आपके क्वेश्चन पेपर में ये पांचवा प्रश्न होता है और पांचवें प्रश्न में कोई भी पैराग्राफ नहीं देते। You are not given the paragraph, there will be only questions. Okay, you will read the question and write the answer to the question as per you have studied और as per you remember from whatever you have studied. तो इसलिए हर एक चैप्टर, पहला चैप्टर हो या फिर दूसरा, तीसरा या चौथा चैप्टर हो, इन सबको अच्छी तरह से पढ़ोगे तो ही आप पांचवें प्रश्न के उत्तर लिख पाओगे। और आजकल इंग्लिश में जो कम मार्क्स आते हैं बच्चों के, उसकी वजह भी ये पांचवा प्रश्न ही है। इस प्रश्न में बच्चे प्रश्न का उत्तर नहीं लिख पाते हैं, ठीक है। तो इसलिए इसको केयरफुली पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। इसमें कोई इंट्रोडक्शन नहीं है, इसका कोई राइटर वगैरह नहीं है, इसलिए जहाँ से शुरू होता है वहाँ से हम सीधा इसको शुरू कर देंगे। तो देखते हैं English novel का हिस्ट्री क्या कहता है। The eighteen century has gifted English literature, eighteen century has gifted English literature two entirely new forms, forms of literature, entirely new forms यानी कि लिटरेचर के नए दो फॉर्म्स एटीन सेंचुरी ने गिफ्ट किए बोलते जो पूरी तरह से नए थे। यानी कि एटीन सेंचुरी में लिटरेचर के दो फॉर्म्स क्रिएट हुए या फिर दुनिया में आए, और वो एटीन सेंचुरी की गिफ्ट है ऐसा कहा जाना, कहा जाता है। Which are without any traces in the ancient classical heritage.
क्योंकि ये जो दो फॉर्म है जिसके बारे में अब हम पढ़ेंगे आगे, इनका एटीन सेंचुरी से पहले का जो हेरिटेज है, जो इतिहास है, प्राचीन क्ला, क्लासिकल इतिहास जो है, अभिजात इतिहास जिसको हम कहते हैं, कुछ भी नहीं मिलता। यानी कि एटीन सेंचुरी से पहले ये दोनों प्रकार लिटरेचर के दुनिया में वजूद में थे ही नहीं, दोनों प्रकार। और कौन से थे? One of those was periodical essay, उसमें से पहला एक था periodical essay and the other was novel, और दूसरा था नॉवेल। ये दो प्रकार थे जो अठारहवीं सदी ने हमको दिए। और पीरियोडिकल एसे और नॉवेल का अठारहवीं सदी से पहले का कोई इतिहास नहीं है। याद रखिएगा, बाद में जब नेक्स्ट पैरा पढ़ेंगे तो आपको थोड़ा ये कंट्रोवर्शियल लगेगा कि भाई ये क्या बोल रहे हैं, क्योंकि वहां पर नॉवेल की पूरी हिस्ट्री बताई गई है उससे पहले की, लेकिन उसको थोड़ा सा हमें समझ के लेना है। जब वो पॉइंट आएगा तब हम उसको क्लियर कर लेंगे। बोथ ऑफ these forms, यानी कि पीरियोडिकल एसे और नॉवेल, स्पेशली नॉवेल, उसमें भी खास करके नॉवेल के बारे में बोलते हैं, both of this forms caught the spirit of eighteen century, यानी कि अठारहवीं सदी पर छा गए। जैसे ही अस्तित्व में आए, यानी कि नॉवेल और पीरियोडिकल एसे जैसे ही आए वैसे ही पूरी दुनिया में छा गए, यानी कि अठारहवीं सदी को उन्होंने पूरी तरह से कैप्चर कर लिया। इसका मतलब क्या है कि लोग नॉवेल को और पीरियोडिकल एसे को बहुत पसंद करने लगे। ये कुछ ऐसा अलग आइटम था जो, जो पुराने आइटम थे, जैसे ड्रामा था और उसी तरह से पोइट्री भी थी, तो उनसे अलग था नॉवेल, उनसे अलग था पीरियोडिकल एसे, और इसमें कुछ ऐसा था जो अठारहवीं सदी के लोगों को बहुत अच्छा लगा और इसलिए उन्होंने इसको तुरंत ही लपक लिया, पसंद करने लगे। As the age of intellectual caught the spirit of eighteen century as the age of intellectual, sentimental and realistic plane and tried to constru-, uh, instruct the readers. ये उसकी खासियत थी नॉवेल और पीरियोडिकल एसे की, क्योंकि इसमें क्या थी, इंटेलेक्चुअलिटी थी, इसमें क्या था, सेंटिमेंटल था, इसमें भावना थी, इसमें बौद्धिकता थी, और ये रियलिस्टिक भी था, ये वास्तविकता पर आधारित भी था। ये उसमें के गुण थे, ये उसके फीचर्स थे नॉवेल के। और साथ में ये पढ़ने वाले लोगों को क्या मिलता था, इंस्ट्रक्ट मिलता था रीडर्स को। इंस्ट्रक्ट यानी कि टीचिंग, लोगों को इनमें से कुछ सीखने को मिलता था। यानी कि उससे पहले जो कुछ भी था उसमें भी ऐसा कुछ होगा जरूर, कुछ ना कुछ तो जरूर सीखते होंगे लोग, पोएट्री से भी और ड्रामा से भी। लेकिन इसमें उसके अलावा भी दो तीन चीज़ें थी, जैसे कि इसमें इंटेलेक्चुअलिटी थी, इसमें सेंटिमेंटली थी, इसमें रियलिस्टिक था यानी कि वास्तववाद पर आधारित था, which would help them to a more purposeful and virtuous life. लेकिन इसमें कुछ ऐसा था जो इसको पढ़ेगा वो अपने लाइफ को मोर पर्पसफुल यानी उद्देश्यपूर्ण एंड वर्चुअस यानी कि आ, क्या बोलते हैं, नैतिक बना सकता है। यानी कि इनमें से, नॉवेल में से आपको जीवन का उद्देश्य भी मिलता था और आप अपने जीवन को वर्चुअस यानी कि मौल्यवान यानी कि नैतिकता पर आधारित बना सकते थे। ये उसकी खासियतें थी। प्रश्न यहाँ तक क्या बनता है देखिए दोस्तों, यहाँ तक, सॉरी, हमने यहाँ तक जो पढ़ा है वो तो यही कहता है कि भाई अठारहवीं सदी ने हमारी दुनिया को लिटरेचर के दो प्रकार दिए, जिसमें से एक पीरियोडिकल एसे था और दूसरा नॉवेल था। दूसरी बात इसमें यह बताई है यहाँ से आगे, यहाँ से आगे से लेकर यहाँ तक कि ये दोनों प्रकार तुरंत ही लोगों को भा गए, छा गए। अठारहवीं सदी पर इनका ऐसा छाप पड़ा कि लोगों ने हाथों हाथ इनको उठा लिया, लोग इनको पसंद करने लगे। उसकी कुछ वजह थी। वजह क्या थी? इसमें इंटेलेक्चुअलिज्म था, यानी कि इंटेलेक्चुअल था, लोगों के टैलेंट को चैलेंज करता था। इसमें सेंटिमेंटल था, यानी कि भावनाएँ थी। ये रियलिस्टिक यानी कि वास्तविकता पर आधारित भी था। और खास बात ये थी कि जो इनको पढ़ते थे इन नॉवेल्स और पीरियडिकल एसेस को, उनको इंस्ट्रक्ट मिलते थे, यानी कि टीचिंग मिलती थी, उसमें से कुछ सीखने को मिलता था। और वो सीखने की वजह से क्या होता था, वो अपने जीवन को उद्देश्यपूर्ण बना सकते थे, पर्पसफुल एंड वर्चुअस, यानी कि मौल्यवान बनाया करते थे। And these were the reasons this two period, uh, the two forms of the literature caught the entire eighteenth century, not because of there was nothing, but because there was something which people liked. People liked intellectualism, people liked sentiment, people liked realism, and people also like to learn from the novels or the periodical essay the purpose of our life as well as the values or the virtues, सद्गुण जिसको हम कहते हैं, of our life. ये सब कुछ लोगों को मिलता था। इसलिए ये दो फॉर्म्स अठारहवीं सदी में तुरंत छा गए या फिर लोगों ने इनको हाथों हाथ स्वीकार कर लिया, पसंद करने लगे। Since the time of its origin, यानी कि अठारहवीं सदी में जब इनका जन्म हुआ दोनों प्रकार का, novel has been gaining popularity and growing gradually. दो फॉर्म्स ऑफ लिटरेचर का जन्म हुआ था, पीरियोडिकल एसे और नॉवेल का, लेकिन उसके बाद में क्या हुआ, धीरे धीरे नॉवेल जो है पॉपुलैरिटी गेन करने लगा और ग्रेजुअली बढ़ने लगा और पीरियोडिकल एसे पीछे चढ़, पीछे रहता चला गया। नॉवेल को लोग ज़्यादा पसंद करने लगे, पीरियोडिकल एसे को उतना पसंद नहीं करते, इसलिए उसकी पॉपुलैरिटी जो है कम होने लगी। Today it is recognised as the most dominant literary genre. आज की दुनिया की ये वास्तविकता है। आज नॉवेल, ड्रामा और पोएट्री से ज़्यादा लिखे और पढ़े जाते हैं और नॉवेल आजकल लिखने वालों के लिए कमाई का एक बहुत बड़ा साधन भी बन चुका है। This is the first para, whatever is said in the first para. Let us Sum up it, let, let us revise it. We are said in this paragraph that 18th century gave us two forms of the literature, periodical essay and novel. And both of them immediately caught the spirit of the people because there was some intellectual property, there was some sentimental property, there was some realistic property, as well as these novels and periodical essays taught people, they instructed means taught. What did they teach? They taught the purpose of life as well as virtues of life, and that is why they became famous. But with the passing of time, what happened actually? Periodical essay lagged back and novel began to gain the popularity and began to grow. And today if you look or, uh, at the scenario of the literary world, you will see, you will realize that novel is supposed to be the most dominant literary genre of the age. Genre means प्रकार, literature के जो विविध प्रकार है ना, उस, उसको genre ऐसे कहते हैं। तो जानरा में क्या क्या आएगा? नॉवेल एक आ गया, ड्रामा एक आ गया, पोइट्री एक आ गई, पीरियोडिकल एसे एक आ गया, और एक दो ऐसे होंगे जो मुझे याद नहीं है शायद। जानरा मीन्स काइंड्स, ऐसा दूसरे शब्दों में आप उसको कह सकते हैं। रिमेंबर दोस्तों, मैं बार बार इसको इस तरह से रिपीट करने की वजह यही है कि there will not be this paragraph before you in your question paper. You will have to remember these things. You will have to remember that 18th century gave us two forms of the literature, periodical essay and novel. Okay, then these uh, forms of the literature caught the spirit of 18th century, especially novel. Why? Because there was some intellectual property, there was some sentimental property, a realistic property, and these forms of the literature taught people something, and that something is purpose of the life and virtues of the life. And then with the passing of time, uh, periodical essay lagged back and, uh, novel got the popularity and grew, and it grew to the point that today it is supposed to be the most dominant, most effective form of the literature. Today you will not see, uh, uh, writers writing poetry and dramas as you will find writers writing novels. बहुत सारे writers आपको मिल जाएंगे जो novels लिखते हैं. This is what the first para of this lesson teaches us. Okay, novel is relatively long narrative fiction. अब novel असल में होता क्या है? What is a novel? That has been discussed in this paragraph. Okay, in the first paragraph, what is discussed? When was the origin of the novel and how it got the popularity, which lagged back and which grew and which later became the most dominant literary genre of the today's world. That is what you are said in the first paragraph. But in this paragraph, you will come to know what is a novel. Novel actually हम किसे कहते हैं? तो किसे कहते हैं? नॉवेल जो है रिलेटिवली लॉन्ग नैरेटिव फिक्शन।
ये लंबा चौड़ा होता है, नैरेटिव होता है। नैरेटिव यानी कि कोई कहानी, जैसे दादी माँ हमको कहानी बताती है ना, तो उसको नैरेशन कहते हैं। तो ये कुछ इस प्रकार का ही होता है, घटनाओं का वर्णन करना। तो ये वर्णनात्मक होता है, नैरेटिव होता है। फिक्शन यानी कि कल्पनाओं पर आधारित होता है, यानी कि पूरी तरह से कल्पना नहीं होती, उसको वास्तव का आधार होता है, लेकिन फिर भी इनको फिक्शन ऐसा भी कहा जाता है। नॉवेल को ही फिक्शन भी कहा जाता है। तो what is a novel? Novel is a relatively long narrative fiction which describes, इसमें किस बात का डिस्क्रिप्शन होता है? Intimate human experiences. Intimate human experiences, हम जिन बातों को एक्सपीरियंस करते हैं, ह्यूमन मानव जात, उसका डिस्क्रिप्शन होता है नॉर्मली इन प्रोज फॉर्म, और आमतौर पर प्रोज फॉर्म में लिखा जाता है, पोएट्री फॉर्म में नहीं या फिर डायलॉग फॉर्म में भी नहीं। So what is a novel? Novel is relatively long narrative fiction which describes intimate human experiences normally in prose form. यानी कि नॉवेल एक प्रोज होता है, ये तो यहाँ पर क्लियर हो गया। उसमें ह्यूमन एक्सपीरियंसेस को डिस्क्राइब किया जाता है, ये लंबा चौड़ा होता है और नैरेटिव होता है, लेकिन यहाँ खत्म नहीं होता उसका उसका वर्णन। नॉवेल क्या होता है उसका? The present English word novel is derived from the Italian novella. आज जिसे हम नॉवेल कहते हैं वो शब्द असल एक इटालियन शब्द है जो नॉवेला से आया है। नॉवेल, नॉवेला से उसको डिराइव किया गया है, यहाँ से उसका ओरिजिन हुआ है। इटली में जाएंगे तो इसको क्या कहा जाता है? नॉवेला। नॉवेला से अपने तक आते आते नॉवेल बन गया। और नॉवेला का मीनिंग जो इटालियन शब्द है वो क्या है? न्यू, यानी कि नया। ये सही बात है क्योंकि एटीन सेंचुरी में वो एक नया form of the literature था। It was a new form of the literature in eighteenth century. So remember these things. You have to remember what is a novel. Novel is a long narrative fiction which describes intimate human experiences and normally in prose form, not in poetry or the dialogue form. Number two, it is said here that the present English word novel, it has come from the novella. Novella is Italian word and the meaning of novella is new. Now, a novel narrates a story. Novel क्या करता है? एक स्टोरी को नैरेट करता है, वर्णन करता है, हमें बताता है, जो कि ऊपर भी लिखा भी है, नैरेटिव है करके। स्टोरी को वो वर्णन करता है, लेकिन जैसी की वैसी नहीं, क्या करता है उसको एम्बेलिशिंग करता है। एम्बेलिश करना यानी कि डेकोरेट करना, मिर्च मसाला डालना। नॉवेल में मिर्च मसाला बहुत ज्यादा होता है। तो नॉवेल क्या करता है? देखिए ऊपर बताया कि नॉवेल क्या है, बराबर है। नॉवेल क्या है? एक लॉन्ग नैरेटिव पोइट्री है जो ह्यूमन एक्सपीरियंसेस या फिर इंटीमेट ह्यूमन एक्सपीरियंसेस को डिस्क्राइब करता है प्रोज फॉर्म में। That's okay. अब नॉवेल स्टोरी को डिस्क्राइब करता है ये तो बताया, but not as it is, but what does the writer do? Writer embellishes it. उसको एम्बेलिश करता है यानी कि उसको डेकोरेट करता है। किस चीज से डेकोरेट करता है? With more details of time.
Then place, then nature, या नेचर यानी कि स्वभाव के हिसाब से नहीं, निसर्ग के हिसाब से नेचर, उसके बाद में पीपल एंड पीपल्स माइंड, उनके हाव भाव यानी कि जेस्चर्स एंड उनकी एक्टिविटीज। ये होता है वो मिर्च मसाला जिससे कोई भी नॉवेल राइटर अपनी स्टोरी को एम्बेलिश करता है, डेकोरेट करके अपने रीडर के सामने उसको पेश करता है। यानी कि टाइम का डिटेलिंग होता है, जगह यानी कि प्लेस का डिटेलिंग होता है, नेचर का डिटेलिंग होता है, लोगों का डिटेलिंग होता है, लोगों का माइंड कैसा था उस समय पर उसका भी डिटेलिंग होता है, और लोगों के हाव भाव कैसे हुआ करते थे और वो क्या एक्टिविटीज़ किया करते थे, ये भी सब कुछ उसमें दिया जाता है। अब कुल मिलाकर what is a novel का उत्तर जब लिखेंगे तो आपको बीच में का इतना पोर्शन छोड़कर, ये पोर्शन छोड़कर कि वो कहाँ से आया, बाकी का उसके साथ में आपको जोड़ना पड़ेगा। क्या कहना पड़ेगा कि novel is non narrative fiction which describes human intimate human experiences normally in prose form. A novel narrates a story, embellishing it with more details of the time, place, nature, people, their mind, their gestures and their activities. और ऐसा करने की वजह से, इतना डिटेलिंग देने की वजह से होता क्या है, it creates the picture of the society of that time. इतना डिटेलिंग देंगे तो पिक्चर तो क्रिएट हो ही जाएगा। इसको शब्द चित्र ऐसा आप कह सकते हैं। इतना डिटेल में बताएंगे कि कैसा था, हाव भाव कैसे थे, कलर कैसा था, चलता कैसा था, बोलता कैसा था, गुस्सा आता था, चेहरे पे भाव कैसे होते थे, सब कुछ बताया जाएगा। कहाँ था उस वक्त जंगल, वहाँ का निसर्ग कैसा हुआ करता था, लोग कैसे थे, लोगों के दिमाग में क्या चला करता था। इतना डिटेल अगर जोड़ दिया जाए आपके लिखन में तो वो एक प्रकार का पिक्चर ही बन जाता है। इसलिए नॉवेल को क्या कहता है, जब इस तरह डिटेल में नॉवेल लिखा जाएगा तो it creates the picture of the society of that time. इसीलिए आप अठारहवीं सदी का नॉवेल पढ़ेंगे ना तो आपको समझ में आएगा कि उस समय पे लोग कैसे जिया करते थे, क्योंकि पूरा डिटेलिंग उसमें दिया हुआ होता है। Novel makes life easier to understand than in drama and poetry. ये पहले के दो फॉर्म है, ड्रामा एंड पोएट्री, ये पहले से चले आ रहे हैं। नॉवेल अठारहवीं सदी में आया, लेकिन नॉवेल के साथ कुछ खासियतें थी, इतनी डिटेलिंग थी उसके साथ में, बराबर है, लोगों को इसलिए वो पसंद आता था। उसमें इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी थी, वो फिक्शन के साथ में रियलिज्म को भी उसमें जोड़ दिया करता था। तो लोग क्या करते थे, नॉवेल पढ़ करके उस समय के समाज को अच्छी तरह से अंडरस्टैंड कर पाते थे ज़्यादा, किसकी तुलना में, ड्रामा और पोएट्री की तुलना में। In modern era novel has adopted literary prose. ये लाइन जो है आपको थोड़ा कंफ्यूज कर सकती है। ऊपर हमने पढ़ा, क्या पढ़ा कि नॉवेल जो है बराबर है normally in prose form, normally in prose form होता है, यानी कि पूरी तरह से और 100% प्रोज फॉर्म में होता है ऐसा बोला है क्या? नहीं, नॉर्मली प्रोज फॉर्म होता है, लेकिन कभी-कभी उसमें थोड़ी पोइट्री और थोड़ा ड्रामा भी आ जाते हो, क्यों नॉवेल है, नॉवेल में सब कुछ आ सकता है। तो मॉडर्न इरा, लेकिन आजकल जो है वो भी लगभग खोने में आ चुका है, यानी कि लोग पोइट्री और ड्रामा उसमें ज़्यादा इंट्रोड्यूस नहीं करते। एडॉप्टेड लिटरेरी प्रोज, आजकल नॉवेल पूरी तरह से प्रोज फॉर्म में ही लिखे जाते थे। आजकल प्रोज फॉर्म में पूरी तरह से लिखे जाते हैं। That means in earlier time और in the time of its beginning, people or the writers used some, uh, part of the drama and the poetry also, या फिर कम से कम उसके फीचर जो है नॉवेल में देखने को मिलते थे। कुल मिलाकर in conclusion, what did we learn in this paragraph? We learned that, uh, what is novel, then where did the word no-, novel come from, then we learned that how is the novel described and given the detailing, because of which it became easier to understand the life, uh, than in drama and poetry. Drama और पोएट्री की तुलना में नॉवेल में से उस समय की ज़िंदगी ज़्यादा समझ में आ जाती है और आजकल नॉवेल लिखने के लिए पूरी तरह से प्रोज फॉर्म का उपयोग किया जाता है। Two three points are there. One, what is novel? Two, where did the word, uh, novel come from? And three, how is the detailing added to the novel? That's why it becomes total picture of that particular time of the, uh, period. Third para जब शुरू करते हैं तो देखिए, the novel as a literary genre has a history of about 2000 years. ऊपर तो हमें कहा गया था कि 18वीं सदी, उसके बाद 19वीं सदी गई, 20वीं सदी, 21वीं, और ये अब हम 22 में जी रहे हैं, 23-24 में जी रहे हैं, बराबर है, यानी कि पाँच छः सौ साल उसको होना चाहिए। लेकिन यहाँ तो कहा गया है कि 2000 years, novel as a literary genre has the history of 2000 years, 2000 साल का हिस्ट्री है बोलते, लेकिन ऊपर तो कहा कि एटीन सेंचुरी से पहले कुछ भी नहीं है। इसका कारण यह है कि एटीन सेंचुरी में कोई ऐसी किताब लिखी गई जिसको उठाकर आप बोल सकते हो कि ये नॉवेल है, लेकिन एटीन सेंचुरी से पहले आप ऐसा नहीं कर सकेंगे। उससे पहले ऐसी कोई किताब नहीं उठाकर बोलेंगे कि देखो भैया ये नॉवेल है। उससे पहले जो कुछ भी लिखा जाता था, क्या लिखा जाता था? पोइट्री लिखी जाती थी और ड्रामा लिखा जाता था। तो पोइट्री और ड्रामा में नॉवेल के फीचर्स मौजूद है, यानी कि धीरे-धीरे लोगों को जैसे रियलाइज हुआ कि केवल ड्रामा और पोइट्री नहीं बल्कि नॉवेल नाम का भी एक लिटरेचर है, ये रियलाइज होता गया और फिर धीरे-धीरे 18वीं सदी में आकर के उसका जन्म हुआ। इस पैराग्राफ को पढ़ने के बाद में ये आइडिया आपकी पूरी तरह से क्लियर हो जाएगी। तो वो बोलते हैं कि 2000 साल का इतिहास है। Among the early precursor of the novel.
शुरू के प्रिकर्सर्स यानी कि उसके पुढारी ऐसा कहा जाता है, यानी कि सबसे पहले नॉवेल के फीचर किसमें दिखे तो राइटर कहते हैं एक collection of the tales known as Greek romances. Greek romances नाम का एक कलेक्शन है स्टोरी का, बराबर है, और dating from the second to sixth century, और ये दूसरी सदी से लेकर छठी सदी इस दौरान लिखा गया था। ऊपर हमें बताया गया कि नॉवेल जो है अठारहवीं सदी में आया, लेकिन अठारहवीं सदी से पहले नॉवेल कोई पर्टिकुलर ऐसा नहीं है, लेकिन ड्रामा और पोइट्री में उसके फीचर आपको मिलते हैं। और वो कहाँ मिलते हैं आपको? इस ग्रीक रोमांसेस में। सबसे शुरुआती फीचर इसमें मिलते हैं ग्रीक रोमांसेस में, जो दूसरी सदी से लेकर के छठी सदी तक लिखे गए थे। सेंचुरी में टॉप द लिस्ट, यानी इसका मतलब यह है कि और भी दूसरे प्रकार है इन स्टोरियों के अलावा जहां पर नॉवेल के फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं, लेकिन ये उसमें सबसे ऊपर है। आप ग्रीक रोमांसेस पढ़ेंगे ना तो उसमें आपको नॉवेल के फीचर बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे। इसका मतलब ये नहीं कि दूसरे प्रकार के लिटरेचर में नॉवेल के फीचर नहीं है, है, लेकिन ग्रीक रोमांसेस में सबसे ज़्यादा है। These imaginative and delightful stories. अब ये जो ग्रीक रोमांसेस है ये असल में कैसे है? ये काल्पनिक है, इमेजिनेटिव, डिलाइटफुल यानी कि मजेदार है, कहानियां है। और किसकी कहानियां है? Of ideal love and marvellous adventures, यानी कि लव एंड एडवेंचर की वो स्टोरीज है जो ग्रीक रोमांसेस कहा जाता है ना, वो काल्पनिक है, उसमें आपको लव देखने को मिलेगा, उसमें आपको एडवेंचर देखने को मिलेगा। Profoundly affected the creative writing for the next thousand years. और जो जो लोग ग्रीक रोमांसेस को पढ़ते गए, खास करके राइटर लोग, उन पर बहुत ज़्यादा असर हुआ ग्रीक रोमांसेस का, और उसको पढ़ने के बाद में उसके फीचर ने उन पर असर किया, बराबर एफेक्ट किया मतलब असर किया, उनमें एक क्रिएटिविटी आ गई उनको पढ़ने वालों के दिमाग में, और वो एक हज़ार साल तक ये स्टोरीज जो है राइटर लोगों को और आम लोगों को भी प्रभावित करती रही। देखिए दूसरी से लेकर छठी सदी में ये स्टोरीज लिखी गई, उसके बाद लोग उसको पढ़ते गए, पढ़ते गए, पढ़ते गए, और भी दूसरा लिटरेचर था लेकिन ये मौजूद थी, इसको लोग पढ़ रहे थे, तो लोग इतना ज़्यादा प्रभावित हुए ग्रीक रोमा, ग्रीक रोमांसेस से, जिसमें लव और एडवेंचर डिस्क्राइब किया गया था, तो लोगों को एक क्रिएटिविटी सूझी, बराबर है, और उसका परिणाम क्या हुआ कि उसका परिणाम हुआ नॉवेल। आगे पढ़िए, though novel in the modern era usually makes use of the literary prose. ये हमने पहले भी पढ़ा कि आजकल जो है नॉवेल जो है प्रोज फॉर्म में लिखे जाते हैं, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं था। शुरुआती दौर में कैसा था, in the earlier threads of the genre can be found in Virgil's Eclogues और मैलोरीज मॉर्ट डी आर्थर और Geoffrey Chaucer's the Canterbury Tales.
यानी कि आज भले ही नॉवेल पूरी तरह से प्रोज फॉर्म में लिखे जाते हैं, लेकिन अगर आप इससे पहले के कुछ लिटरेचर पढ़ते हैं ग्रीक रोमांसेस के बाद के, बराबर है, जैसे वर्जिल का आप एकलॉग्स अगर पढ़ते हैं तो आप ये देखेंगे कि ये नॉवेल के जैसा भी लगेगा, ये पोइट्री के जैसा भी लगेगा, यानी कि दोनों के फीचर्स उसके पोइट्री में आपको मिलेगी। और उसके बाद मॉर्ट डी आर्थर, मैलोरी का मॉर्ट डी आर्थर पढ़ेंगे तब भी आपको ये देखने को मिलेगा, उसमें थोड़ा प्रोज भी है, थोड़ा पोइट्री भी है। या फिर जॉफ्री चौसर का कैंटरबरी टेल्स पढ़िए, एक प्रकार का पोइट्री का कलेक्शन ही है, लेकिन उसमें बहुत सारे नॉवेल के फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। ये है नॉवेल की असली कहानी, यानी कि आज का नॉवेल जैसे का वैसा पैदा नहीं हुआ, वो ग्रेजुअली डेवलप होता चला गया। यानी कि 18वीं सदी में भले ही नॉवेल का जन्म हुआ था, लेकिन उसकी शुरुआत कहीं ना कहीं दूसरी सदी से लेकर छठी सदी तक जो ग्रीक रोमांसेस लिखे गए उसमें हो चुकी थी। उनको लोग पढ़े, उससे ज़्यादा प्रभावित हुए। फिर, अ, वर्जिल जैसे व्यक्ति ने एकलॉग्स लिखा, मैलोरी जैसे व्यक्ति ने मॉर्ट डी आर्थर लिखा, जॉफ्री चौसर जैसे व्यक्ति ने कैंटरबरी टेल्स लिखा। और इनको अगर आप पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि क्या मैं पोइट्री पढ़ रहा हूँ या फिर मैं नॉवेल पढ़ रहा हूँ। वो पोइटिक फॉर्म में मिलते हैं, लेकिन स्टोरी उसमें नॉवेल के जैसे आपको देखने को मिलेगी। उसके बाद कहते हैं कि मुरासाकी शिकिबु's टेल ऑफ जिंजी, ये नाम दोनों याद रखना, टेल ऑफ जिंजी उस किताब का नाम है और मुरासाकी शिकिबू ये उस व्यक्ति का नाम है जिसने टेल ऑफ जिंजी लिखा है, बराबर है। और ये कब लिखा गया था? 1010 यानी कि 1010 में। Has been described as the world's first novel. दुनिया का पहला नॉवेल कौन सा है? तो टेल ऑफ जिंजी है, और मुरासाकी शिकिबू ने उसको लिखा है, 10-10 में वो लिखा गया था। देखिए याद रखिए, ज्यादातर लिटरेचर जो है हम यूरोप या अमेरिका का पढ़ते हैं, इसलिए हमको ये लग सकता है कि ये किसी यूरोपियन या फिर अमेरिकन ने लिखा होगा, लेकिन मुरासाकी शिकिबू नाम से ही आपको पता चल जाएगा कि ये यूरोप अमेरिका का नहीं है, ये जापानीज था। जापान के व्यक्ति ने दुनिया का पहला नॉवेल लिखा था जिसका नाम था टेल ऑफ जिंजी, और वो 10-10 में लिखा गया था। आगे पढ़ते हैं, the European novel is often said to begin with Don Quixote. Europe का नॉवेल तो डॉन क्विक्सोटे ने शुरुआत किया, ऐसे यहां पर साफ-साफ लिखा गया है। यानी कि दुनिया का पहला नॉवेल जापानीज ने लिखा था। यूरोपियन कंट्री का पहला नॉवेल किसने लिखा था? डॉन क्विक्सोटे ने। और डॉन क्विक्सोटे जो है ये स्पेनिश राइटर था। कहाँ का था? स्पेन का रहने वाला था, यानी कि यूरोप का डॉन क्विक्सोटे, और लिखने वाला था Miguel de Cervantes. Spanish word सही है, इसलिए इसको ऐसे ही पढ़ना पड़ता है।
दो बातें आपको यहाँ याद रखनी है। दुनिया का पहला नॉवेल मुरासाकी शिकिबू ने लिखा, जिसका नाम टेल ऑफ जिंजी था, दस दस में लिखा गया था और वो एक जापानीज था। यूरोप का पहला नॉवेल डॉन किक्सोटे था, ये एक स्पेनिश राइटर ने लिखा था जिसका नाम मिगुल डी सर्वांटेस था, which was published in two parts. और इस नॉवेल को उसने दो पार्ट में पब्लिश किया था, 1605 में पहला पार्ट और 1615 में दूसरा पार्ट, यानी कि 10-10 के बाद में 1605 में एक नॉवेल दिखने को मिला, यूरोपियन नॉवेल 1605 में, और उसका दूसरा पार्ट जो 1615 में आया था। इन द एटीन सेंचुरी, अब आप कहेंगे कि भाई ये तो 1605 में ही आ गया, ये 10-10 में ही आ गया, ये दुनिया का पहला नॉवेल है और ये यूरोप का पहला नॉवेल है, फिर ऐसा क्यों कहा गया है कि नॉवेल का जन्म जो है वो अठारहवीं सदी में हुआ, यहाँ तो सत्रहवीं सदी नजर आ रही है, बराबर है। In the eighteen century the appearance of newspaper and magazine attracted the large number of the readers from the middle classes. उसका जवाब अभी आपको नहीं मिला, लेकिन ये लिखा गया, टेल ऑफ जिंजी भी दस दस में लिखा गया, डॉन किक्सोटे पहला वॉल्यूम 1605 में आया और दूसरा 1615 में आ गया, लेकिन लिख दिया, दुनिया को पता नहीं चला, दुनिया को पता चला अठारहवीं सदी में। और इसलिए कहा जाता है कि अठारहवीं सदी ने जो है हमको दुनिया का जो दो, दो नए फॉर्म ऑफ द लिटरेचर दिए हैं, एक पीरियोडिकल एसे और दूसरा नॉवेल। और इसलिए कहा जाता है कि नॉवेल का जन्म जो है वो एटीन सेंचुरी में हुआ। एटीन सेंचुरी में जन्म क्यों हुआ, उसकी वजह यह है क्योंकि एटीन सेंचुरी में न्यूज़पेपर का भी जन्म हो गया था। In the appearance of newspaper and magazine attracted large number of the reader from the middle classes. देखो उस समय पर ऐसा कागज आसानी से तो नहीं मिलता था, कागज थे ही नहीं, बहुत मुश्किल से मिला करता था, या फिर दूसरे फॉर्म थे जहां पर लिखा जाता था पेड़ की छाल पर, या फिर कहीं ऐसे कुछ तो भी पामेरा राइटिंग वगैरह उस समय पे हुआ करती थी, नहीं क्या। तो ऐसा लिख करके उन्होंने रख दिया। लेकिन अठारहवीं सदी में न्यूज़पेपर आ गया, मैगजीन आ गए, इन्होंने बहुत बड़े पैमाने पर रीडर को अट्रैक्ट किया, खास करके मिडिल क्लास के। And these news readers had little interest in romances and tragedies. और ये जो नए प्रकार के रीडर थे एटीन सेंचुरी के मिडिल क्लास वाले, इनको रोमांस और ट्रेजेडी पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं था। जो किसका थीम हुआ करता था, पोएट्री और ड्रामा का। पोएट्री और ड्रामा में आपको रोमांस और ट्रेजेडी देखने को मिलती थी, और ये चीजें नए रीडर को अच्छी नहीं लगती थी, मिडिल क्लास को, जो एटीन सेंचुरी के रीडर थे उनको, उनको क्या अच्छा लगता था, जो नॉवेल में दिया गया था, जो हमने ऊपर पढ़ा, जिसपे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी होती थी, सेंटिमेंटल प्रॉपर्टी होती थी, रियलिस्टिक होता था, और वो कुछ इंस्ट्रक्ट करते थे, यानी कि कुछ सिखाते भी थे, जीवन का उद्देश्य सिखाते थे, वर्च्यू उनको सिखाया करते थे। और इसलिए इन लोगों का इंटरेस्ट नॉवेल में हुआ, मिडिल क्लास का इंटरेस्ट नॉवेल में हुआ था।
Which were appreciated by the upper classes. अब ये जो रोमांस एंड ट्रेजेडी जो पोएट्री और ड्रामा में होता था, इनको अपर क्लास पसंद करते थे, यानी कि राजा महाराजा या फिर उस समय के अमीर लोग, आप ऐसा कह लीजिए। मिडिल लोग नहीं करते थे, उनको ट्रेजेडी से या फिर रोमांस से कोई लेना देना नहीं था। और ये एक वजह थी कि एटीन सेंचुरी में इस तरह से नॉवेल का जन्म हुआ और तुरंत वो प्रसिद्ध हो गया, लोगों ने उसको पसंद किया। Thus need for a new type of literature rose that would express the new ideas of the eighteen century. अब एटीन सेंचुरी में न्यूज़पेपर मैगजीन भी आ गए थे, मिडिल क्लास का भी जन्म हो गया था। इस मिडिल क्लास को रोमांस और ट्रेजेडी पसंद नहीं थी, उनको इंटेलेक्चुअलिज्म पसंद था, रियलिस्टिक होना पसंद था, सेंटिमेंटलिज्म उनको पसंद था, जीवन का पर्पस क्या होता है सिखाने वाली कोई चीज उनको चाहिए थी, वर्चू सिखाने वाला चाहिए था। तो इस क्लास की यानी कि मिडिल क्लास की जरूरत पूरा करने के लिए एक लिटरेचर का जन्म हो चु-, हो चुका था और उसका नाम था novel. The 18th century new literature was characterized by the spirit of realism, denial of romantic features like enthusiasm, passion and imagination. ये जो 18वीं सदी के जो लोग थे, ऊपर साफ लिखा गया है कि उनको रोमांस और ट्रेजेडी पसंद नहीं थी। उनको क्या पसंद था? Characterized by the spirit of realism, वास्तविकता उनको पसंद थी। डिनाइल ऑफ रोमांटिक फीचर यानी कि रोमांस उनको डिनाई करते थे, रोमांस को, उनको रोमांस वगैरह पसंद नहीं था। और उसी के जो फीचर्स थे एंथुजियाज्म, पैशन, इमेजिनेशन, ये भी चीजें उनको पसंद नहीं थी। यानी कि एक प्रकार का नॉवेल पढ़ने वाला ग्राहक कहिए या फिर क्लास कह दिए, मिडिल क्लास के रूप में जन्म को आ गया था। उसकी अपनी स्पेशल डिमांड थी जो ड्रामा और पोइट्री पूरा नहीं करती थी। तो उसके लिए फोरग्राउंड किसने तैयार किया? The foreground for the novel was prepared by all these factors. ये सारे वो फैक्टर थे जिसने नॉवेल के लिए फोरग्राउंड तैयार किया, नॉवेल के लिए जमीन तैयार की, उसके स्वागत के लिए जमीन तैयार की। कौन सी बातें? एक, न्यूज़पेपर का जन्म होना। दो, मिडिल क्लास बड़े पैमाने पर तैयार हो जाना। तीन, लोगों को इंटेलेक्चुअलिज्म चाहिए था, लोगों को वास्तविकता यानी कि रियलिज्म चाहिए था, लोगों को कुछ इंस्ट्रक्ट करने वाला लिटरेचर चाहिए था, लोगों को ऐसी चीजें चाहिए थी जिसमें से कुछ सीखने को मिले। तो ऐसी जमीन तैयार हो गई, लेकिन लिटरेचर नहीं था, पोएट्री और ड्रामा ही चल रहे थे। इतने में एटीन सेंचुरी में फिर नॉवेल आता है और लोगों की जरूरतों को पूरा करता है और इसलिए वो तुरंत छा जाता है। आफ्टर 1740, देखिए अब यहाँ पर हम फोर्टीन, अ, 1740 यानी कि एटीन सेंचुरी में घुस गए। अब तक जो हमने पढ़ा है कि भाई टेन टेन में टेल ऑफ जिंजी लिखा गया, उसके बाद में 1605 और 1615 में डॉन किक्सोटे लिखा गया। इनको एक को दुनिया का पहला और दूसरे को यूरोप का पहला नॉवेल किया जाता है, लेकिन वो बस लिखे गए थे, बाद में पता चला कब लिखे गए थे, जब लोगों ने उसको पढ़ना शुरू कर दिया। अब लोगों ने पढ़ा क्यों नहीं था? क्योंकि उस समय पर ज़्यादा मिडिल क्लास भी नहीं था, न्यूज़पेपर भी नहीं थे, मैगजीन भी नहीं थे, और लोगों की डिमांड भी उतनी नहीं थी। राजा महाराजा अमीर लोग ही सिर्फ ड्रामा और पोएट्री देखा और पढ़ा करते थे। लेकिन 1740 में क्या हुआ कि after 1740 novel originated as the literary form in in literature. 1740 में नॉवेल ने खास करके जन्म लिया, लिटरेचर की दुनिया में कदम रखा। Increase in trade and commerce, उसकी वजह यह थी कि नॉवेल का जन्म क्यों हुआ। एक तो लोगों की चॉइस, जो मिडिल क्लास जो जन्म ले लिया था ना, उसकी चॉइस अलग थी, राजा महाराजाओं की तरह उसकी चॉइस नहीं थी, बराबर है। एक वैक्यूम तैयार हो गया था, एक डिमांड तैयार हो गई थी जिसको पूरा करने के लिए नॉवेल मैदान में आ गया था। क्योंकि यह सब इसलिए हुआ था कि 1740 वहाँ इंग्लैंड में नॉवेल का जन्म हुआ, उसकी वजह में से एक है increase in trade and commerce, कि साइंस ने काफ़ी तरक्की कर ली थी, ट्रेड और कॉमर्स उस समय बहुत बढ़ गया था। ट्रेड और कॉमर्स बढ़ने की कारण है, बढ़ने का एक दूसरा परिणाम यह है मिडिल क्लास का जन्म होना। Along with industrial revolution had given rise to the middle class, यही लिखा है जो मैंने अभी आपको बताया। इसकी वजह से, इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन की वजह से मिडिल क्लास का जन्म हुआ और बहुत बड़े पैमाने पर हुआ। एक class of the people had emerged to occupy, यानी कि व्याप्त करना, एन एलाइट स्टेटस। अब ये जो मिडिल, ये जो ट्रेड करने वाले लोग थे, इनमें से कुछ लोगों ने इतने बड़े पैमाने पर ट्रेड किया और इतना पैसा कमाया कि वो समाज में एलाइट बन गए। एलाइट यानी कि सभ्य लोग बन गए, बड़े बन गए, पैसे वाले बन गए, उनका रुतबा बढ़ गया, उनको मान सम्मान मिलने लगा, बराबर है। इसकी वजह से, और ये खास करके मिडिल क्लास से जुड़े हुए लोग थे, the realistic picture of the everyday life and problems of the common people depicted in the novels. तभी क्या हुआ कि नॉवेल आया और नॉवेल ने क्या किया, नॉवेल ने रियलिस्टिक पिक्चर डिस्क्राइब किया। नॉवेल ने जो कुछ भी लिखा रियलिस्टिक लिखा और उसने कॉमन मैन के जो प्रॉब्लम्स है, आम लोगों की जो समस्याएं हैं, उसको अपने किताब में, अपने नॉवेल्स में जगह दिया, डिपिक्ट किया उसने, and appeal to the newly educated class. और इसकी वजह से जो एक नया एजुकेटेड क्लास क्लास पैदा हुआ, जो मिडिल क्लास में से ही निकला था, उसको बहुत अपील किया। ये चीज़ें उस क्लास को बहुत अच्छा लगी and was regarded by them as respectable reading material. और ये लोग नॉवेल को रिस्पेक्टेबल रीडिंग मटेरियल समझने लगे। सिंपल सी बात है, नॉवेल यहाँ से हमने शुरू किया था, ये पैराग्राफ पूरा यहाँ से शुरू होता है, यहाँ से कि भाई दस दस में पहला नॉवेल लिखा गया टेल ऑफ जिंजी, लेकिन किसी को पता नहीं था, लिख के उसने रख दिया था, चंद लोगों ने पढ़ा होगा, दुनिया को पता नहीं चला था।
1605 1615 में डॉन किक्सोटे लिखा था मुगल डी सार्वेंटास ने, लिख के उसने रख दिया, किसी को पता नहीं चला। लेकिन 1740 में कुछ ऐसा पैदा हुआ था, वो बाद में पता चलेगा कि वो क्या था इंग्लैंड में, और उसको लोगों ने हाथों हाथ उठाना शुरू कर दिया, क्योंकि 18वीं सदी में ट्रेड एंड कॉमर्स बढ़ गया था, यानी कि इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हो चुकी थी। उसकी वजह से एक क्लास पैदा हुआ जिसको मिडिल क्लास कहते हैं। ये लोग पैसा भी कमा रहे थे, पढ़ाई भी कर रहे थे, इनको पढ़ने का शौक भी लग गया था, लेकिन इनको पोइट्री और ड्रामा पढ़ने में शौक नहीं था। नॉवेल में जो नया नया मटेरियल परोसा जा रहा था वो उनको अच्छा लग रहा था और इसीलिए उसको एक रिस्पेक्टेबल रीडिंग मटेरियल माना करते थे। ठीक है, आगे के पेज पर चलिए। Thus, novel as a form appears to have been designed for both to voice the aspirations of middle and lower classes and meet their longings. अब इस तरह से लिटरेचर में, नॉवेल में जो है क्या होने लगा, वास्तववाद को डिस्क्राइब किया जाने लगा और जो कॉमन मैन है उसके प्रॉब्लम को डिस्कस किया जाने लगा। तो क्या हो गया, ऐसा महसूस होने लगा कि नॉवेल जैसे किसके लिए है, मिडिल क्लास के लोगों के लिए ही और लोअर क्लास के लोगों के लिए ही लिखा गया है, क्योंकि उनकी जो लॉन्गिंग्स है, इच्छाएं, आकांक्षाएं, उनकी जो डिमांड है, वो डिमांड नॉवेल में पूरी हो रही थी कि भाई हमको क्या पढ़ना है, तो हमको कुछ ऐसा पढ़ना है जो हमको वैल्यूज सिखाए, जो हमको जीवन में आगे कैसे बढ़ना है ये सब कुछ सिखाए, जो हमारे समस्याओं को जुबान दे, कुछ ऐसी चीज़ें हमें सिखाए। तो एक प्रकार से ये मिडिल क्लास और लोअर क्लास का लिटरेचर बन गया। The spread of machines could provide a time to the educated middle class for reading. तभी और इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन होते होते मशीन का जन्म हुआ। अब लोग मशीन पर काम करने लगे, तो ये जो काम करने वाले लोग थे मिडिल क्लास, इनका समय बचने लगा और बचा हुआ समय में वो क्या करते थे, रीडिंग का काम करते थे। और क्या पढ़ते थे, तो नॉवेल पढ़ते थे, पढ़ते भी थे and discussions about the book, और फिर उस किताब के बारे में आपस में चर्चा भी करते थे। यानी कि नॉवेल पढ़ना, आपस में नॉवेल पर चर्चा करना एक प्रकार से उनका डेली रूटीन का हिस्सा बन गया। तो इसमें क्या हुआ कि drama and poetry were the two literary forms that were fading away. Novel आगे बढ़ता चला गया, ड्रामा और पोएट्री पीछे चलती गई, धीरे धीरे उनका महत्व कम होता चला गया, क्योंकि मिडिल क्लास बहुत बड़े पैमाने पर था और मिडिल क्लास को नॉवेल पसंद था, उसको पोएट्री और ड्रामा पसंद नहीं था, इसलिए ये दोनों फॉर्म्स जो है पीछे चले गए। Novel was combination of some features. उसकी वजह है कि ड्रामा और पोएट्री पीछे क्यों चले गए, क्योंकि नॉवेल एक कॉम्बिनेशन था किसका, some features of them, them यानी कि पोएट्री और ड्रामा। नॉवेल में आपको नॉवेल तो मिलेगा ही, वो नॉवेल तो है ही, लेकिन उसमें आपको ड्रामा के भी फीचर मिलेंगे और उसमें आपको पोएट्री के भी फीचर मिलेंगे। तो एक प्रकार का कॉम्बो बन गया था।
Novel एक कॉम्बो था, उस कॉम्बो में नॉवेल भी था, पोएम या पोएट्री भी थी और उसमें ड्रामा भी था, यानी कि पोएट्री के भी फीचर, ड्रामा के भी फीचर, नॉवेल तो वो खुद ही था। And some new features were added to the form, और साथ में कुछ नए फीचर राइटर लोगों ने उसमें जोड़ दिए। इसलिए अब एक नॉवेल पढ़ लो तो आप ड्रामा भी पढ़ लिया, पोएट्री भी पढ़ ली, ऐसा उसका मतलब हो रहा था। यानी कि सभी फॉर्म्स ऑफ लिटरेचर का मजा एक ही नॉवेल में आपको मिल रहा था। It was the prominent form in the eighteen century. इस तरह से अठारहवीं सदी में नॉवेल एक महत्वपूर्ण लिटरेचर का फॉर्म बन गया। And onwards to the and onwards to encompass the social, political and cultural happenings and scientific progress. और धीरे-धीरे ये इतना बढ़ता चला गया, इसकी पॉपुलैरिटी इतनी बढ़ती चली गई कि वो उसने फिर सामाजिक यानी कि सोशल, उसके बाद पॉलिटिकल, उसके बाद cultural happening and scientific progress, इन सबको अपने दायरे में ले लिया। यानी कि आगे चल करके सोशल नॉवेल भी लिखे जाने लगे, पॉलिटिकल नॉवेल भी लिखे जाने लगे, कल्चरल नॉवेल भी लिखे जाने लगे और साइंटिफिक नॉवेल भी लिखे जाने लगे। इन सब की जानकारी हमें आगे वाले पैराग्राफ में मिलती है, लेकिन फिलहाल हमें यहाँ पर रुकने की ज़रूरत है। रुकने से पहले थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं कि आज एक्चुअली हमने यहाँ पर क्या-क्या पढ़ा है। हिस्ट्री ऑफ English novel में हमने पढ़ा कि अठारहवीं सदी में दो फॉर्म्स का जन्म हुआ, पीरियोडिकल एसे और नॉवेल को। हमने ये भी पढ़ा कि नॉवेल ये शब्द कहाँ से आया। हमने ये भी पढ़ा कि नॉवेल में क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, इंटेलेक्चुअल, सेंटिमेंटल, रियलिस्टिक, बराबर है। ये जीवन का पर्पज सिखाता है, वर्चू भी सिखाने का काम करता है। और समय के साथ में फिर नॉवेल, नॉवेल बढ़ता चला गया और पीरियोडिकल से पीछे पड़ता चला गया। उसके बाद हमें बताया गया कि नॉवेल एक्चुअली क्या होता है, एक रिलेटिवली लॉन्ग नैरेटिव फिक्शन है जो इंटीमेट ह्यूमन रिलेशनशिप एक्सपीरियंसेस को डिस्क्राइब करता है प्रोज फॉर्म में। उसके बाद हमको ये बताया गया है कि नॉवेल ये शब्द कहाँ से आया है और उसके बाद इसी पैराग्राफ में हमको ये बताया जाता है कि नॉवेल को एम्बेलिश यानी कि डेकोरेट कैसे किया जाता है या फिर उसमें मिर्च मसाला कैसे डाला जाता है जिसकी वजह से नॉवेल बहुत ज़्यादा फेमस हो गए। उसके बाद के पैराग्राफ में हमने पढ़ा कि novel as a literary genre, उसका इतिहास क्या है। भाई अठारहवीं सदी में जन्म हुआ लेकिन उसकी जड़ें दूसरी सदी से लेकर छठी सदी में जो ग्रीक रोमांस रोमांसेस लिखे गए उसकी स्टोरियों में जाते हैं। ये स्टोरी इमेजिनेटिव हुआ करती थी और डिलाइटफुल लव अफेयर पे और मार्वलस एडवेंचर पे आधारित होती थी। इन स्टोरीज ने उसके बाद के राइटर को, उनको पढ़ने वालों को बहुत ज़्यादा प्रभावित किया, जिससे प्रभावित होकर के वर्जिल ने एक्लॉग्स लिखा, मैलोरी ने मॉर्ट डी आर्थर लिखा, जॉफ्री चौसर ने कैंटरबरी टेल्स लिखा। इनको पढ़ने पर आपको पता चलेगा कि ये है तो पोएटिक फॉर्म में, लेकिन नावल के बहुत सारे फीचर्स इसमें देखने को मिलेंगे। उसके बाद हमको बताया जाता है कि दुनिया का पहला नॉवेल कौन सा है, यूरोप का पहला नॉवेल कौन सा है। उसके बाद हमको ये बताया गया कि इन नॉवेल के लिए फोरग्राउंड जो तैयार किया इसके आगमन के लिए, वो किस चीज़ ने किया, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन ने, क्योंकि उसकी वजह से मिडिल क्लास पैदा हुआ। मिडिल क्लास की चॉइस अलग थी, उनको पोइट्री और ड्रामा पसंद नहीं था, तो नॉवेल ने वो मसाला उनको दिया जो मसाला मिडिल क्लास को चाहिए, और इसलिए नॉवेल एक पसंदीदा फॉर्म ऑफ द लिटरेचर बन गया। उसके बाद में नेक्स्ट पैराग्राफ में हमको ये बताया जाता है कि ये जो दोनों फॉर्म ऑफ द लिटरेचर है एक प्रकार का कॉम्बो है जिसमें ड्रामा और पोइट्री भी आपको मिल जाती है। ये भी नॉवेल के बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध होने में एक कारण है, जो तीन चार कारण हमने देखे उसमें से ये एक है। और फिर धीरे धीरे नॉवेल ने सोशल, पॉलिटिकल, कल्चरल और साइंटिफिक एरिया को भी अपने दायरे में लाया, इन पर भी नॉवेल्स जो है लिखे जाने लगे। तो आज यहाँ पर रुक जाते हैं दोस्तों, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा होता जा रहा है। नेक्स्ट वाले वीडियो में जो है हम यहाँ से आगे बढ़ेंगे। आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपने पहली बार देखा है तो please like, share and subscribe इसको जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।